अब लोग का स्वागत है आज मैं अच्छा एक जॉब का खबर लेकर आया हूं जो की भारत पेट्रियूलियन कॉर्परिशन लिमिटेट से है यहां पे अनली डिप्लोमा वाला के लिए यह वैकेंसी है और यह वैकेंसी जो आया है देखिए साथ तरीकों आया है मैंने का साथ और दिन पहले अभी दो दिन पहले बुझाया आया और यहां पर जो पोष्ट और रिजर्वच Ng懲 नंग और यहां पर मेकानिकल का लिंक है मैं डेक्सिप्सन में दे दूंगा तो वहां पर डाउलोड करके अच्छे से पढ़ लिजेगा तो साब समय आ जाएगा आपको यहां क्या मंग रहा है मैं जो में में चीजे में बता देता हूं देखिए यहां पर इक्साल का इक्सिरेंस मंगा गया है यहां पर एक्स्पिरियंस के तौर पर आप का अगर सकते हो तो वह भी आप डाल सकते हो कोई भी पै्ट्रोलियम रिफाइनिंग पाव लिए पेट्रोंगस अगर किये हो तो आप एपलाई बिल्कुल कर सकते हो और यहां पर देखिए जो रिलाक्सेसन दिया हुआ है एस सी ओएच एच केंड़ेट के लिए 50 परसन दिया हुआ है और जो एक्सपिरियंस री नौकिंग है मतलब काट ओफ एक्सपिरियंस डेट जो होता एक पांच दोहाजार आठरा से पहले का होना चाहिए उसके बाद है हमें सब पुछते रहते हों कि बिटेक अलाओ है कि नहीं यहां पर साब साब बता दिया है जो लोग का भी टेक भी एमाई ही मतलब डिप्लोमा के उपर हायर क्वालिफिक्शन है वो लोग एपलाई नहीं कर सकते यहां पर सक्त मना कर दिया देखिए नीड नॉट एपला है यहां पर बता दिया है अगर अप्लाई करोगे तो आप डिस्कॉलिफाइब हो जाओगे ऐसा है और यहां पर और एक चीज़ यहां पर जो ट्रेट बताएगा उस ट्रेट से बाहर अगर कोई ऑन डादा स्ट्रेट से आप अप्लाई करोगे तो भी आप नॉट है आपको सब समय में आ जाएगा ठीक है और सिलेक्शन मैतलोगी बता देता हूं सिलेक्शन मैतलोगी है पहले होगा रिटिन टेस्ट और रिटिन टेस्ट झो होगा सब लोगको नहीं बुलाएगा यहां पर इंडियानॉयां लॉर्परराश्ण जैसे होता है यहां पर सब को नहीं बुलाता है वहाँ पर क्या होता है साब से यहां पर पहला इस्टेट होता है और उसी हिसाब से रोडा ने टहां से में अफ्सार के लिए सब्सक्राइगा और यहां पर यहां पर भी काटव। करेंगा और यह जो टेस्ट होगा यह औली को चिम होगा ठीक है कहीं पर नहीं होगा और टेस्ट बदल भी नहीं सकते ऐसा लिखा गया है और स्किल टेस्ट जो होगा जो लोग कोई इसमें अपको क्वालिफय करना है तो जो डीपेंड कर रहा है आपका जॉब लेने का वह औरा है फास्टेज रिटिन टेस्ट के उपर लाइए पूरा का फूरा फास्टेज ही इसमें आप अच्छा एक रैंक लाइए उससी हिसाब से और उसके बाद जो स्कील टेस्ट स्किनद करता हैं होता है इसिंद कोई रेंकिंग नहीं होता है इसमें अंटी आपको देखा जाता है आप काम कहने के लायक हो या नहीं हो इसलिए ऐसा होता है तो कुछ वैलू रहता इसमें लेकिन इसलिए कुछ वैलू नहीं है और डेट देख लीजिए यहां पर एपलाई का डेट जो है 28 से स्टार्ट होगा ठीक है और चलेगा 11 तरीक को अभी स्टार्ट नहीं हुआ है और जो लिंक है देखिए यहां पर www.bharat petroleum.com और वहां पर जाके अंदर केरियर सेक्शन में जाना है केरियर सेक्शन में जाके आप एपलाई कर सकते हो और यह एपलाई जो करना है देखिए 11 तरीक को लाई डेटा है जून मैने का यह देख लीजिए और यहां पर पढ़ लीजिएगा सारे एक्जाम में जैसा रहता है और इस्टाक्शन भी पढ़ लीजिएगा मैं जो मेल में चीज है और बता दिया हूं और इसका लिंग भी प्रवाइड करवा दूंगा अब लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा और तुरांत अपलाई कर दिजिएगा अभी टा स्टार्ट नहीं हुआ है 28 को के लिए अच्छा वेकंस है कि यहां पर बीटेग वाला इंटर्फेर नहीं कर सकते तो यह कंपेटिशन काफी कम है इसमें तो इसलिए बता रहा हूं कि आप अप्लाई कर दिजिए तो चलिए धन्यवाद मेरा नेक्स्ट वीडियो आपको अगर देखना है तो जोरू सब्स